फिर से एक बार आप लोगों के लिए ब्लाउज और सूट के लिए प्यारा सा यूनिक स्लीव की डिजाइन लेकर आया हूं, जो कुछ इस तरीके से दिखता है। इसमें मोती लगाने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा। इसकी खास बात है कि आप हाफ स्लीव, एल्बो लेंथ और फुल स्लीव में भी बना सकते हैं। मोती ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है तो लगाइए, वरना मत लगाइए। इस डिजाइन को बनाने के लिए जितनी भी स्लीव की लंबाई होगी उसका तीन गुना फैब्रिक एक्स्ट्रा लेना होगा। यानी कि आपको अगर आठ इंच की बनाना है तो आपको तीन से गुना करना है, चौबीस हो जाएगा, उसमें एक इंच मार्जिन पच्चीस इंच के हिसाब से आपको लेना है फैब्रिक को। फिर मैं इस फैब्रिक को क्या करूंगा, इस तरीके से फोल्ड कर दूंगा। फोल्ड करने के बाद तीन गुना जो हमारा हुआ है यानी चौबीस इंच, तो उसमें एक इंच पर के पच्चीस इंच हमारा थोड़ा सा कम है, तो हम चौबीस इंच के हिसाब से इसको कट कर लेंगे। इस फैब्रिक को अभी कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ इतनी लंबाई कट करके निकाल लेना है। ये हमारा हो गया चौबीस इंच का फैब्रिक। इसको रखेंगे हम साइड में। अब ले लेंगे हम ये वाली जो बचा हुआ फैब्रिक है वो हमारा कुछ नाइन इंच के आसपास है। अब इसको क्या करना है, आपको परफेक्ट जितनी स्लीव चाहिए उतना कट कर लेना है, दोनों साइड की मार्जिन मिलाकर मैं इसको इतना कट कर दिया हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक इंच लेना है और यहाँ पे साढ़े छः इंच में ले रहा हूँ, आप आपके मेजरमेंट के हिसाब से लीजिएगा, दो इंच या डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा मार्जिन ले लीजिएगा। यहाँ पे मैं ले रहा हूँ साढ़े पाँच इंच, आप अपने हिसाब से लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से स्लीव बनकर तैयार हो जाएगा और ये हमारा परफेक्ट हो जाएगा। अब इसको क्या करना है, इस तरीके से राउंड शेप देना है। अगर आपको स्लीव की कटिंग आती है तो आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं, डायरेक्ट स्लीव कटा हुआ ले सकते हैं जितनी आपकी लंबाई चाहिए कंप्लीट, और इस तरीके से आपको कट कर लेना है। अब यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा है उसको भी हम कट कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ आगे की हम आर्म होल की जो है फिटिंग के लिए ऐसा दे देंगे। अब ये हमारा कट कर तैयार हो चुका है, इसको हम साइड में रख देंगे। अब हमें ले लेना है ए वाली फैब्रिक और इसको क्या करना है वो चीज़ समझ लीजिएगा। जितना आपको चौड़ाई चाहिए स्लीव की उसके हिसाब से इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा हमारा फैब्रिक है उसको हम कट करके साइड कर देंगे। ये आप स्लीव लंबाई बढ़ाना है तो उसके लिए यूज कर सकते हैं, या डिजाइन बनाना है और भी एक्स्ट्रा तो ठीक है। तो इस तरीके से आपको सेंटर लेना है, सेंटर में एक इंच इधर और एक इंच इधर करके निशान लगा देना है। दो जगह पे निशान लगाएंगे ताकि हमारा सेंटर सीधा हो। तो इस तरीके से आपको दो निशान लगा देना है। ये दोनों निशान लगाने के बाद सीधा चलना है आपको मशीन पे, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। कैसे प्लीट मारना है वो एक बार समझ लीजिए। इस तरीके से हम प्लीट मारने वाले हैं। तो चलिए मशीन पे, मशीन पे आने के बाद इस लाइन पे और इस लाइन पे दोनों पे हम सिलाई लगाने वाले हैं। और हमारा प्लीट की जो चौड़ाई होगा वो पौना इंच से लेकर एक इंच की चौड़ाई होगा। आप आधे इंच की प्लीट की चौड़ाई भी दे सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको प्लीट आगे की ओर लगाना है। ये हमारा जो है बॉटम वाली भाग होगा, जो बाजू की बॉटम होता है स्लीव की वो वाली भाग होगा, हाँ, और आर्म होल वाली जो भाग होगा वो इधर की होगा। तो इस तरीके से आपको प्लीट लगाना है। प्लीट आप बहुत ही अच्छे से लगाइएगा और सिलाई जो है सीधी सिलाई दीजिएगा, तभी इसकी फिनिशिंग आएगा। अगर आपकी ब्लाउज फिनिशिंग चाहिए तो आपको हर चीज़ फिनिशिंग से सिलाई करना होगा, तभी आपकी ब्लाउज की लुक आएगा। चाहे डिज़ाइन कितना भी अच्छा हो, अगर फिनिशिंग अच्छी नहीं होती है तो आपका डिज़ाइन भी ख़राब हो जाएगा और ब्लाउज भी ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप फटाफट से प्लेट लगा लीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ तक देख रहे हैं वीडियो आपको अगर हमारा समझ में आता है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो इस तरीके से हम सब प्लीट दे देंगे। आखिरी प्लीट हमारा बचा हुआ है। जितना भी प्लीट बैठे प्लीट आपको गिनती करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो कुछ इस तरीके से हो गया। कॉटन फैब्रिक है इसलिए ये अच्छे से बैठ जाता है। दूसरा कपड़ा लेंगे तो उसमें बैठेगा नहीं। अब ये वाली सिलाई को भी हम सावधानी से लगा देंगे। ये हमारा हो चुका है, इस पर हम प्रेस लगा लेंगे। अच्छे से प्रेस लगाने के बाद जो हमारा फिक्स कटिंग किया हुआ स्लीव है उसको हमें ले लेना है। इस तरीके से सेंटर में एक मार्क करना है और मार्क करने के बाद इसको ऐसे रख देना है, बैठा देना है। ये उल्टा है, आपको ऐसे घुमा कर बैठाना है, ठीक है। तो ऐसे करके आप बैठा लीजिएगा। ये हमारा परफेक्ट बैठ गया है। अब हमें क्या करना है, तीनों साइड से आपको मार्क कर लेना है, जितना हमारा स्लीव है उतना फिक्स। तो इस तरीके से हम निशान लगाएंगे। देखिए ये हमारा कंप्लीट हो चुका है ऐसे। अब इसे कट नहीं करना है, अभी कट कर देंगे तो आपको प्लीट लगाने में दिक्कत होगा। पहले हम ए वाली को प्लीट लगाएंगे। ये हमारा कच्ची सिलाई होगा, इसको हम बाद में मोती अटैच करने के बाद खोल देंगे। आप अगर मोती नहीं लगाना चाहते हैं तो दूसरा कोई भी चीज़ लगा सकते हैं, यहाँ पे कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये प्लीट को इस तरीके से कपड़े को टाइट करके, यानी प्लीट को टाइट करके सिलाई लगाइएगा, तभी इसका लुक आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। देखिए इस तरीके से। अगर ये वाली कलर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे पिंक या मरून कलर पे बनाइए या तो रेड कलर पे बनाइए, तो इसकी लुक जो है और ज़्यादा खुलकर आएगा और अच्छा लुक आएगा। तो उस तरीके से आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो हम दूसरी साइड के भी सेम तरीके से प्लीट लगा देते हैं। थोड़ा सा इसको हम मार्जिन कट कर देते हैं ताकि प्लीच हमारा अच्छे से बैठे। देखिए इस तरीके से ऐसे करके आपको कंप्लीट प्लीट लगा लेना है। प्लीट लगाने के बाद भी हमारा काम अभी ख़त्म नहीं हुआ है, ध्यान रखिएगा। जब तक मैं प्लीट लगा रहा हूँ आप कमेंट्स करके बता दीजिए कि आप कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं और वीडियो आपको हमारा समझ में आता है या नहीं। अब हम दूसरा पल्ला लेंगे, जो हमारा फिक्स वाला पल्ला है, उसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। ये हमारा कच्चा सिलाई है, उसके बाद इसको पक्का सिलाई लगाएंगे ताकि जो ऊपर की मार्जिन है वो अंदर चला जाए। और इस तरीके से मोड़ कर और प्लीट को फिर से एक बार टाइट करते हुए इसको हम सिलाई लगाएंगे नीचे के पल्ले के हिसाब से। अगर उल्टा करके आप सिलाई लगाएंगे तो ये प्लीट बिगड़ सकता है, इसलिए आपको सीधे में ही सिलाई लगाना है, जजमेंट देखकर याद रखिएगा।
तो इस तरीके से आप सिलाई लगाते जाइए।
यहाँ पे मैं वीडियो।
वीडियो को फास्ट कर दिया हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग शॉर्ट वीडियो देखना पसंद करते हैं और शॉर्ट वीडियो में पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलती नहीं है, जिसके कारण हमें इस वीडियो को भी फास्ट करना पड़ता है ताकि आपको जल्दी से जल्दी मैं आपको समझा सकूँ और दिखा सकूँ। ठीक है, तो हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अभी जितना भी एक्स्ट्रा है उसको हम कट करके हटा देंगे। तो हमारा प्ले बाजू की डिज़ाइन जो है कुछ इस तरीके से दिखेगा। sleeve design कितना यूनिक लग रहा है और मोती लगाने के बाद तो इसके लुक ही बदल जाता है। आपकी पसंद है तो मोती लगाइए, वरना नहीं लगाइए। और इसको अटैच करने के बाद इसकी लुक और भी खुलकर आता है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।